Chanakya IAS Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं चुनाव चिन्ह के बारे में। चुनाव आयोग के द्वारा चुनाव चिन्ह कैसे दिया जाता है, ये होता क्या है, क्या प्रक्रियाएं होती हैं और किस प्रकार से इसे देने से रोक भी दिया जाता है और इसके क्या नियम है और क्या प्रावधान है। तो चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मिजोरम और तेलंगाना में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह मिलना शुरू हो गए हैं। इसी बीच हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने भारत राष्ट्र समिति यानी कि बीआरएस की चुनाव चिन्ह रद्द करने संबंधी एक याचिका खारिज कर दी है। तो चलिए अब इससे संबंधित कुछ सवालों के जवाब हम ढूंढते हैं। उम्मीदवारों को दिए जाने वाला चुनाव चिन्ह होता क्या है? तो चुनाव प्रचार के लिए अलग-अलग उम्मीदवारों और पार्टियों को चुनाव चिन्ह एक Symbol देता है। इस Symbol को चुनाव चिन्ह कहते हैं। उम्मीदवारों को चुनाव चिन्ह देने का मकसद ये होता है कि जो वोटर अनपढ़ है वे मत पत्र पर छपे Symbol को देखकर वोट कर सके। उम्मीदवारों को दिए जाने वाला यह चुनाव चिन्ह किसी भी ऐसे चीज का हो सकता है जिसकी जनता आसानी से पहचान कर सके। इसमें किसी धर्म, जाति और समाज से संबंधित चिन्ह शामिल नहीं होते हैं। किसी उम्मीदवार या पार्टी को चुनाव चिन्ह की जरूरत क्यों महसूस हुई? तो भारत जैसा देश जहां अनपढ़ लोगों की संख्या काफी ज्यादा होती थी, ऐसे में लोग कैंडिडेट के नाम को पढ़ने के बजाय उसके चुनाव चिन्ह को आसानी से पहचान सकते थे। इंसानी दिमाग 90% जानकारी विजुअल माध्यमों से प्राप्त करता है। लोग ऑडियो या लिखित जानकारी की तुलना में 40% ज्यादा विजुअल डेटा याद रख सकते हैं। इसलिए दलों के वादों, नाम या काम को याद रखने के बजाय पार्टी के एक Symbol या चिन्ह को याद रखना ज्यादा आसान होता है। 17वीं और 18वीं सदी के बीच कई आंदोलन, विद्रोह और विरोध हुए जिनका एक प्रतीक होता था। इससे निकलने वाली पार्टी या नेताओं ने इन प्रतीकों को अपना चुनाव चिन्ह या Symbol बना लिया था। वैश्विक स्तर पर देखा जाए तो चुनाव चिन्ह की शुरुआत कहाँ से होती है? ब्रिटेनिका के अनुसार करीब 2722 वर्ष पहले ग्रीस के शहर स्पार्टा में पहली बार चुनाव हुआ था। हालांकि उस वक्त आज की तरह संगठित राजनीतिक दलों की मौजूदगी नहीं थी। 1789 में अमेरिका में अलेक्जेंडर हैमिल्टन के नेतृत्व में पहली संगठित राजनीतिक पार्टी बनी जिसका नाम फेडरलिस्ट पार्टी था। इस पार्टी का निशान एक वृत्ताकार छल्ले यानी साइकिल की रिंग के जैसा था। इस छल्ले का रंग काला था। यहीं से दुनिया भर के संगठित दलों के बीच चुनाव चिन्ह या पार्टी Symbol की प्रक्रिया शुरू होती है। भारत की अगर बात करें तो 1947 से पहले देश में दो प्रमुख राजनीतिक दल थे, एक कांग्रेस और दूसरा मुस्लिम लीग। 28 दिसंबर 1885 को स्थापना के बाद दो बैलों का एक जोड़ा कांग्रेस पार्टी का सिंबल था। वहीं 1906 में बनने वाली ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का अर्ध चंद्रमा और तारा पार्टी सिंबल था। देश की आज़ादी के तीन साल बाद 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन के बीच देश में पहला आम चुनाव हुआ था। इस समय सबसे बड़ी चुनौती देश के करोड़ों अशिक्षित लोगों की इलेक्शन में भागीदारी बढ़ाने की थी। सभी दलों के चुनाव चिन्ह की तस्वीर को अलग-अलग बॉक्स में लगाया गया था। इस वजह से पहले आम चुनाव में 20 लाख से ज्यादा बक्सों का इस्तेमाल हुआ था। इस चुनाव में 14 राष्ट्रीय राजनीतिक दल मैदान में थे। तब हाथ यानी पंजा ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक का सिंबल हुआ करता था। चुनाव चिन्ह के प्रकार की अगर बात करें तो ये दो प्रकार के होते हैं। पहला है आरक्षित चुनाव चिन्ह, जो सिर्फ एक दल का होता है, जैसे कांग्रेस का हाथ, बीजेपी का कमल का फूल। दूसरा होता है मुक्त चुनाव चिन्ह, जो किसी दल का नहीं होता, ये किसी नई पार्टी या उम्मीदवार को किसी निश्चित निर्वाचन क्षेत्र के लिए दिया जाता है। चुनाव चिन्ह कौन देता है? इलेक्शन Symbol रिजर्वेशन और अलॉटमेंट ऑर्डर 1968 के तहत चुनाव आयोग को राजनीतिक दलों के चुनाव चिन्ह तय करने का अधिकार मिल गया है। इस कानून के पैराग्राफ 15 के तहत विवाद की स्थिति में चिन्ह तय करने का सुप्रीम अधिकार चुनाव आयोग के पास होता है। कई बार चुनाव आयोग भी पार्टियों को सिंबल चुनने का विकल्प देता है। इसे समाजवादी पार्टी के उदाहरण से समझ सकते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में विधानसभा चुनाव से पहले इलेक्शन कमीशन ने मुलायम सिंह यादव को कई सारे सिंबल की एक लिस्ट दी थी। मुलायम सिंह ने दिए गए विकल्पों में से साइकिल को चुना। मुलायम सिंह का मानना था कि साइकिल किसानों, गरीबों, मजदूरों और मिडिल क्लास के लोगों की सवारी है। किसी भी चुनाव में मुख्य रूप से चार तरह के कैंडिडेट चुनाव लड़ते हैं। पहले होते हैं नेशनल पार्टी के कैंडिडेट, जिस राष्ट्रीय पार्टी से किसी खास निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव लड़ते हैं उसी पार्टी का सिंबल इन्हें मिलता है, जैसे भाजपा कैंडिडेट को कमल का फूल। दूसरे होते हैं स्टेट पार्टी के कैंडिडेट, जिस स्टेट पार्टी से किसी खास निर्वाचन क्षेत्र में चुनाव लड़ते हैं उसी पार्टी का सिंबल इन्हें मिलता है, जैसे समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट को साइकिल। तीसरे होते हैं नई या गैर मान्यता प्राप्त पॉलिटिकल पार्टी। चुनाव आयोग से गैर मान्यता प्राप्त पार्टी या नई पार्टी के उम्मीदवार को चुनाव आयोग एक सिंबल अलॉट करता है। चुनाव खत्म होते ही ये सिंबल फ्री हो जाता है। और चौथा है निर्दलीय उम्मीदवार। निर्दलीय उम्मीदवार को चुनाव आयोग की तरफ से सिंबल अलॉट किए जाते हैं। चुनाव खत्म होते ही ये सिंबल फ्री हो जाते हैं। यहाँ पर एक सवाल ये भी है कि किस तरह के चुनाव चिन्हों को मान्यता नहीं दी जाती और क्यों।
चुनाव आयोग किसी ऐसे चुनाव चिन्ह को मान्यता नहीं देता है जिसमें किसी जाति, धर्म या किसी खास समुदाय से जुड़े किसी चिन्ह का इस्तेमाल किया गया हो। ऐसा इसलिए क्योंकि भारतीय लोकतंत्र पंथ निरपेक्षता, समानता और संप्रभुता को बढ़ावा देने पर जोर देता है। इसके अलावा पशु पक्षियों से जुड़े इलेक्शन Symbol भी किसी उम्मीदवार को अलॉट नहीं किए जाते हैं। कैंडिडेट इस तरह के Symbol मिलने पर पशु या पक्षी को लेकर परेड कराने लगते हैं। एनिमल राइट्स एक्टिविस्ट ने इसे पशु क्रूरता बताकर विरोध भी किए हैं। इसके बाद से ही इस तरह के Symbol को मान्यता नहीं दी गई। क्या कोई भी पार्टी या उम्मीदवार खुद अपने Symbol का चुनाव कर सकता है? तो इसका जवाब है हाँ। नई राजनीतिक पार्टी चुनाव आयोग के फ्री Symbol लिस्ट में से 10 Symbol का चुनाव करके उसके नाम आयोग को भेज सकती है। इसके अलावा स्पष्ट डिजाइन, रंग के साथ तीन नए चुनाव चिन्ह के विकल्प भी आयोग को भेज सकती है। आयोग इनमें से किसी एक चुनाव चिन्ह को अलॉट करने पर विचार कर सकता है। आयोग भेजे गए सारे विकल्पों को रद्द कर अपनी ओर से नया चुनाव चिन्ह भी आवंटित कर सकता है। इसी तरह निर्दलीय उम्मीदवार भी अपने लिए चुनाव चिन्हों के विकल्प चुनाव आयोग को भेज सकते हैं। इसके बाद ये चीज पूरी तरह से चुनाव आयोग पर निर्भर करती है कि वह उम्मीदवार को क्या Symbol देता है। क्या दो पार्टियां या उम्मीदवार एक Symbol के लिए दावा कर सकती है? तो निर्दलीय या नई पार्टी के उम्मीदवार सिर्फ अपने पसंदीदा Symbol का विकल्प चुनाव आयोग को भेज सकते हैं। इसके बाद जो भी Symbol उन्हें मिलता है वो स्वीकार करना होता है, वो दूसरे Symbol के लिए दावा नहीं कर सकते हैं। वहीं ऐसा आमतौर पर तब देखने को मिलता है जब किसी राष्ट्रीय या क्षेत्रीय पार्टी में टूट होती है। पार्टी में टूट के बाद दोनों ही गुट पार्टी के नाम और Symbol पर अपना अपना दावा करते हुए चुनाव आयोग पहुंचते हैं। इस पर अंतिम फैसला चुनाव आयोग करता है। चुनाव आयोग ये सब कुछ पार्टी के संविधान, कार्यकर्ताओं, विधायकों और सांसदों की संख्या के आधार पर तय करता है। कई बार चुनाव आयोग नाम और चुनाव चिन्ह दोनों फ्रीज कर दोनों ही गुटों को नए चुनाव चिन्ह तलाशने के लिए कह सकता है। अभी कितने चुनाव चिन्ह आरक्षित हैं और कितने चुनाव चिन्ह फ्री हैं, तो इस समय भारत में छह राष्ट्रीय राजनीतिक पार्टी और चौपन स्टेट पार्टी के Symbol आरक्षित हैं। ये पार्टियां किसी भी स्टेट में अपने आरक्षित Symbol पर चुनाव लड़ सकती हैं। ये Symbol वहां चुनाव लड़ रहे किसी दूसरे उम्मीदवार को नहीं दिया जाता है। इसी तरह निर्वाचन आयोग की फ्री Symbol वाली लिस्ट में सितंबर 2021 तक एक सौ सत्तानवे मुक्त चुनाव चिन्ह थे। फिलहाल किसी बदलाव की सूचना नहीं है। क्या कोई पार्टी एक बार चुनाव आयोग से Symbol मिलने के बाद इसे बदल सकती है? तो इसका जवाब भी हाँ है। ऐसा संभव है। इसे शिवसेना के उदाहरण से समझ सकते हैं।
19 जून 1966 को कार्टूनिस्ट और पत्रकार बाला साहब ठाकरे ने महाराष्ट्र में एक राजनीतिक पार्टी की नींव रखी थी। इस पार्टी का नाम शिवसेना रखा गया था। 1989 में शिवसेना को चुनाव आयोग की तरफ से स्थायी चुनाव चिन्ह तीर धनुष मिल गया। साथ ही बाला ठाकरे की पार्टी को राज्य पार्टी के रूप में मान्यता भी मिल गई। इससे पहले 1966 से 1989 तक शिवसेना ने कई अलग-अलग सिंबल पर चुनाव लड़े, जिनमें प्रमुख मशाल, ढाल और तलवार, उगता सूरज, रेलवे इंजन, ताड़ के पेड़ आदि थे। क्या किसी पार्टी को एक सिंबल देने के बाद चुनाव आयोग उसे छीन सकता है? तो इसका भी जवाब हाँ है। नई राजनीतिक पार्टी जिसे राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पार्टी का दर्जा मिला है, उसे सिंबल देने के बाद आयोग फ्रीज भी कर सकता है। 2012 में उत्तर प्रदेश की नैतिक पार्टी को चुनाव आयोग ने झाड़ू चुनाव चिन्ह दिया था। इस समय आम आदमी पार्टी को स्टेट और नेशनल पार्टी का दर्जा मिला हुआ है और झाड़ू का चुनाव चिन्ह आम आदमी पार्टी के पास है। क्या दो उम्मीदवारों या पार्टी को एक जैसे सिंबल मिल सकते हैं? एक निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ रहे दो उम्मीदवारों को एक जैसे सिंबल नहीं मिलते हैं। यह संभव है कि किसी नई पार्टी को जो सिंबल चुनाव आयोग से मिला है, वह सिंबल दूसरी जगहों पर किसी दूसरे दल या निर्दलीय उम्मीदवार को मिल जाए। ऐसा तभी होगा जब उस निर्वाचन क्षेत्र से नई पार्टी का उम्मीदवार चुनाव नहीं लड़ रहा हो। यूपी में होने वाले निकाय चुनाव में समता पार्टी को राज्य चुनाव आयोग ने मशाल सिंबल अलॉट किया था। समता पार्टी को सिर्फ निकाय चुनाव के लिए यह सिंबल मिला था। इससे कुछ समय पहले ही मशाल सिंबल चुनाव आयोग की ओर से शिवसेना को अलॉट किया गया था। इन दोनों में से शिवसेना टूटने के बाद शिवसेना नई पार्टी बनी, जबकि 2004 में चुनाव आयोग ने समता पार्टी की क्षेत्रीय दल की मान्यता ही रद्द कर दी थी। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.